हेलो एवरीवन, आज बनाने वाले हैं बहुत ही चटपटा और बहुत ही स्वादिष्ट अचार। तो ग्वार की फली की सब्ज़ी तो आपने बहुत खाई है, लेकिन एक बार मेरे कहने से आप इसका अचार बना के खाइए, बहुत ही गजब का ये अचार बन के तैयार होता है। तो इसके लिए ग्वार की फली को मैंने धो के साफ़ कर लिया है और कपड़े से इसे पोंछ लेना है, पानी इसमें बिल्कुल नहीं होना चाहिए। और इसका जो काटने का तरीका है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। बहुत बारीक भी नहीं काटना है और बहुत ज़्यादा पूरी फली भी हमें नहीं बनानी है। तो आगे पीछे का पॉइंट हम काट देते हैं और यदि लंबे साइज़ में है तो इसके तीन हिस्सों में इसको डिवाइड कर लीजिएगा या दो हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा बारीक हमें नहीं काटना है और ना ही साबुत का हमें डालना है। तो इस तरीके से पहले मैं सारी फलियों को काट लेती हूँ और काटने के बाद आगे का प्रोसीजर करते हैं। तो यहाँ सारी फलियाँ मेरी कट के तैयार हो चुकी हैं। कढ़ाई में लेना है सरसों का तेल। सरसों का तेल थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेंगे, आधी चम्मच से थोड़ा सा कम मैंने यहाँ अजवाइन लिया है और इन फलियों को यहाँ ऐड कर लेते हैं। फलियों के लिए मैं दोबारा रिपीट करती हूँ कि फलियों में बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। जिस टाइम आप धो के इन्हें थोड़ा फरेरा कर लीजिएगा, सूखे कपड़े से इसे पौछ ज़रूर लीजिएगा, वरना आपका अचार ख़राब होने का चांस रहेगा। इसमें ऐड करेंगे हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, बस इन दोनों को ही मिलाएंगे। अभी मसाले वगैरह हमें कुछ भी नहीं मिलाना है और इसे हल्का सा भूनेंगे और केवल एक मिनट के लिए इसे ढक के पकाएंगे। एक मिनट से ज़्यादा हमें नहीं पकाना है, एक मिनट में ये सॉफ्ट हो जाएंगे। जो भाप बनने के बाद पानी इसमें निकलता है, यदि वो गिर जाए तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। कभी आप सोचो कि हमारे प्लेट में या ढक्कन में भाप बन के पानी आ गया है, उससे कोई हमारे अचार में परेशानी होगी, तो उससे कोई दिक्कत नहीं होगी। तो इसमें एक चम्मच से डेढ़ चम्मच हम लेंगे पिसी हुई राई, एक बड़ा चम्मच भर के इसमें सौंफ लेना है। जितना तीखा आपको चाहिए उसके अकॉर्डिंग लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच लिया है मैंने धनिया पाउडर। जो ये फलियां हैं 250 ग्राम है, तो 250 ग्राम के हिसाब से मैंने इसमें मसाले बताए हैं। इसमें मिर्च वगैरह अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा आप कर सकते हैं, लेकिन मैंने प्रॉपर सभी मसालों को बैलेंस करके डाला है और बहुत ही चटपटा और तीखा ये बनके तैयार होता है। इसमें डालेंगे आधा स्पून अमचूर पाउडर। वैसे मैंने राई डाली है, लेकिन अमचूर पाउडर डालोगे तो और भी ज़्यादा चटपटा और खट्टा बनके ये तैयार होता है। जब भी आप राई का यूज़ करें किसी भी सब्ज़ी का अचार डालने में, यदि आप चाहें दो चुटकी इसमें अमचूर डालेंगे तो उसकी जो खटास है वो बहुत ज़्यादा प्रॉपर तरीके से बैठती है, क्योंकि जो राई की खटास होती है उसको और ज़्यादा ये खट्टा करने में हेल्प करती है। तो इसलिए अमचूर का यूज़ ज़रूर कीजिएगा। किसी भी कांच की बरनी में इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इस अचार को जैसे मिर्चें वगैरह होती हैं, मिर्चों का हम अचार डालते हैं, तीन से चार दिन में खा लेते हैं, गाजर का या शलजम का, ठीक उसी प्रोसीजर से इस अचार को हम यूज़ करेंगे। तो इसे अभी ठंडा होने पर ही इसका ढक्कन लगाइएगा, गर्म में मत लगाइएगा। जब ये बिल्कुल अचार ठंडा हो जाए तभी हमें इसका ढक्कन लगाना है और इसे साइड में रख देते हैं। तो चार दिन के बाद का मैं आपको रिजल्ट दिखा रही हूँ।
तो चार दिन इसको हो चुके हैं, चार से पाँच दिन, और आप देख सकते हैं बिल्कुल एकदम जूसी है, ऐसा नहीं है सूखा हुआ या कैसा है। इसको पराठे के साथ आप सर्व कीजिए, बहुत ही स्वादिष्ट है। दाल चावल के साथ खाइए, जैसे मर्जी खाइए। रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। कल सुबह फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.